हाय फ्रेंड्स, मैं शिव सर एक बार फिर से आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने YouTube channel gain knowledge technical में। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग को पता है कि अगले जो है इस माह के अंत में या फिर अगले महीने के शुरुआत में आपका सीबीटी का एग्ज़ाम होने वाला है, जिसमें आपको पेपर वन, पेपर टू और paper one and paper two की एग्ज़ाम आपको देनी होगी। साथ ही पेपर थर्ड, पेपर फोर्थ की आपकी एग्ज़ाम हो चुकी है, जिसमें आपका प्रैक्टिकल और इंजीनियरिंग ड्राइंग की परीक्षा हुई है। तो जैसा कि उसमें आपका एमसीक्यू क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आपका ट्रेड फिटर के लिए पेपर वन में लेकर के आया हूँ। बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो है मैं आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि आपके परीक्षा में टेली होने के जो चांसेस हैं वो 99.9% तक हैं, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर पूछे गए क्वेश्चन हैं। इसी को मैं आपको रिवाइज करवा रहा हूँ, आपको रिवीजन के लिए दे रहा हूँ। आप साथ ही साथ मैं आपको आंसर भी बता रहा हूँ, ताकि आपको अगर इसका उत्तर ना पता हो तो आप इसका उत्तर जान लें और इसकी तैयारी ब-, अच्छे से कर लें, ताकि आप जो है सीबीटी में अपना परफॉर्मेंस अच्छा से दे सकें। क्योंकि अगर आपका स्कोर ख़राब होता है तो फिर आप फेल हो सकते हैं। फेल होने के बाद फिर जो है बहुत लंबी पेचीदा प्रक्रिया है फिर पास होने की। तो इसलिए मैं आग्रह करता हूं कि तैयारी आप लोग अच्छे से करें। और अपने टॉपिक पे आने से पहले एक बार फिर से आप लोग से ये अनुरोध करूंगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। फ्रेंड्स, टॉपिक पे आते हैं, देखते हैं हमारा पहला प्रश्न जो है आपके स्क्रीन पर जो है प्रश्न है which term indicates the difference between the maximum limit of size and minimum limit of size. कह रहा है कि मिनिमम और मैक्सिमम के जो आपका डिफरेंस होता है लिमिट का, उसको हम क्या कहते हैं। तो उसे हम जो आपके ऑप्शन है वो है ए में डेविएशन, बी और बी में है टॉलरेंस, सी में है एक्चुअल साइज, डी है अपर डेविएशन। तो देखिए इसे हम टॉलरेंस के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट और सही है, जिसे मैं टिक लगा देता हूं आपका बी ऑप्शन।
नेक्स्ट देखते हैं, अगला जो है आपका प्रश्न जो है, अगला प्रश्न है कि which type of fit the tolerance zone of hole is below the tolerance zone of shaft. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है, क्वेश्चन को फिर से दोहरा लीजिए कि which type of fit the tolerance zone of hole is below the tolerance zone of shaft. मतलब वो कौन सा जो है फिट है जिसमें होल का जो साइज होता है वो शाफ्ट के साइज से छोटा होता है। तो ये आपका इंटरफेरेंस फिट में होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट और सही आंसर है, इसलिए डी को टिक लगा दिया। नेक्स्ट अगला जो प्रश्न है वो है कि which term indicates the algebraic difference between the actual size and its corresponding basic size. तो इसे हम एक्चुअल डेविएशन के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट और सही आंसर है, जिसे मैंने टिक लगा लिया। फ्रेंड्स अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि what is the melting point of zinc. Zinc का मेल्टिंग पॉइंट कितना होता है? तो इसमें ऑप्शन आपका 420 degree Celsius, 300 degree Celsius, 320 degree Celsius, 210 degree Celsius. तो इसका करेक्ट और सही आंसर है जिंक का जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो आपका 320 डिग्री सेल्सियस होता है। करेक्ट और सही आंसर बी ऑप्शन है हमारा, बी को टिक मार लिया। अगला प्रश्न है कि what is the percentage of nickel in invar steel. Invar steel में आपका जो निकल का परसेंटेज होता है वो कितना होता है? ऑप्शन नंबर ए है आपका 36%, बी है 30%, सी है 20% और डी है हमारा 10%। तो आपको याद रखना है कि इनवार स्टील में जो है निकल का जो परसेंटेज होता है वो आपको 36% होता है। तो इसमें हमने ऑप्शन नंबर ए मेरा करेक्ट और सही आंसर है, जिसे टिक लगा लिया। नेक्स्ट प्रश्न है आपका कि which metal is extracted from bauxite ore. मतलब बॉक्साइट और से कौन सा आपका मेटल निकाला जाता है? तो ए है लेड, बी है हमारा कॉपर, सी है पिग आयरन और डी है एल्यूमिनियम। तो आपको पता होगा कि बॉक्साइट से हम लोग एल्यूमिनियम निकालते हैं। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट और सही आंसर है, जिसे मैं टिक लगा लेता हूँ डी। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर इस प्रकार से है, what is the name of tool as shown in drawing. आपके पिक्चर में एक टूल दिखाई दे रहा है, ये टूल का क्या नाम है आप गौर से देखकर बता सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए है फ्लैट स्क्रैपर, बी है हमारा हुक स्क्रैपर, सी है हाफ राउंड स्क्रैपर और डी है हमारा ट्रायंगुलर स्क्रैपर। तो हमारा करेक्ट और सही आंसर है बी हुक स्क्रैपर। ये जो पिक्चर है वो हुक इस, इस जो है आपका स्क्रैपर का है।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि what is the percentage of silicon in cast iron. Cast iron में सिलिकॉन का परसेंटेज कितना होता है? तो देखिए कास्ट आयरन में जो सिलिकॉन का परसेंटेज होता है वो आपका दो परसेंट से आठ परसेंट तक रहता है, इसलिए इसमें option number two point five percent correct और सही आंसर है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट और सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं। What is the name of the part marked X in Bessemer process. आपके स्क्रीन पर एक पिक्चर जो बेसेमर ये फर्नेस है इसका पिक्चर दिखाया गया है। तो बोल रहा है कि जो एक्स पार्ट है ये इसका क्या नाम है। ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है टायर्स, बी है ब्लास्ट बॉक्स, सी है स्टील कास्टिंग और डी है रिफ्रैक्टरी लाइनिंग। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट और सही आंसर है, ये हमारा टायर्स है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर ये है। अगला प्रश्न है कि what is the name of the part mark X in in जो है वर्नियर माइक्रोमीटर। वर्नियर माइक्रोमीटर का एक पिक्चर दिया गया है, उसमें बताया जा रहा है कि एक्स जो इंडिकेट किया गया है वो क्या है। ए में है बैरल, सी है डेटम लाइन, डी बी में है थिम्बल और डी है वर्नियर डिवीजन। तो डेटम लाइन के जस्ट ऊपर आपका ये इसमें वर्नियर माइक्रोमीटर में वर्नियर डिवीजन होता है, इसलिए ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट और सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, what is the name of the part mark X of telescopic gauge. एक टेलीस्कोपिक गेज का चित्र दिया गया है, उसमें एक्स से इंडिकेट किया गया कि इस पार्ट्स का नाम बताइए। तो ए में स्प्रिंग, सी में फिक्स्ड लेग और डी में बी में जो है आपका हैंडल, डी में टेलीस्कोपिक लेग। तो इसका करेक्ट और सही आंसर है डी, टेलीस्कोपिक लेग। तो ये जो हमारा एक्स जो इंडिकेट किया गया है ये पार्ट्स का नाम है टेलीस्कोपिक लेग। आगे बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि what is the name of the part mark X of lever type dial test indicator. यहाँ जो डायल टेस्ट इंडिकेटर का एक पिक्चर, लीवर टाइप जो है डायल टेस्ट इंडिकेटर का जो पिक्चर दिया गया है, इसमें इंडिकेट किया गया है कि एक्स जो है से ये पार्ट क्या है, इसका क्या नाम है। तो ऑप्शन ए है हमारा पाइवोट, बी है लीवर, सी है स्टाइलस और डी है स्क्रॉल। तो इसका करेक्ट और सही आंसर हमारा है सी, स्टाइलस। ये पार्ट्स हमारा स्टाइलस है, इसलिए करेक्ट और सही आंसर सी है।
अब देखते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन में what is the name of the gauge, ये कौन सा गेज है? ए में है प्लग गेज, बी में है हमारा टेपर प्लग गेज और सी में है हमारा सिलेंड्रिकल प्लग गेज और डी है प्रोग्रेसिव प्लग गेज। तो ये जो पिक्चर दिया गया ये हमारा option number B taper plug gauge का है, इसलिए इसका करेक्ट और सही आंसर बी है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, what is the method of surface cleaning, ये सरफेस क्लीनिंग का कौन सा मेथड दिया गया है? तो आपका ऑप्शन है ए पिकलिंग, सी है ब्लास्ट क्लीनिंग, बी में ड्रे जो है ड्रे क्रीजिंग है और डी है फ्लेम डे क्लीजिंग। तो इसमें जो पिक्चर दिया गया है क्लीनिंग का, ये हमारा पिकलिंग का है, ऑप्शन नंबर ए, ए हमारा करेक्ट और सही आंसर है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देखते हैं, what is to be checked by using taper plug gauge. Taper plug gauge के द्वारा हम क्या चेक करते हैं? ए है diameter of the holes, C है taper length and size of hole, B है टेपर सरफेस एक्यूरेसी, डी है size of hole and taper accuracy. तो इसका करेक्ट और सही आंसर है आपका option number D, size of hole and taper accuracy. उसके बाद आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, what is the working principle of dial test indicator. Dial test indicator आपका जो कार्य करता है वो किसके सिद्धांत पर कार्य करता है? ए में हमारा स्लाइडिंग, सी है रैक एंड पिनियन, बी है नट एंड बोल्ट, डी है वर्म एंड वर्म व्हील। तो इसका करेक्ट और सही आंसर है C rack and pinion. Correct और सही आंसर हमारा C rack and pinion. Next प्रश्न है कि what is the use of screw pitch gauge. Screw pitch gauge का क्या उपयोग है? तो ए है check the lead of the thread, और उसके बाद बी है check the pitch of the thread, और सी है check the major dia of thread, और डी है check the minor dia of thread. तो इसका करेक्ट और सही आंसर है check the pitch of the thread. तो स्क्रू पिच गेज का उपयोग हम पिच आपका थ्रेड का पिच चेक करने के लिए करते हैं, इसलिए मेरा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट और सही आंसर है। अगला प्रश्न देखते हैं, what is the method of mounting the bearing. ये बेयरिंग का कौन सा मेथड है? आपका ऑप्शन ए थ्रेड माउंटिंग, और बी है यूजिंग माउंटिंग स्लिप्स, सी है heated up in oil bath and mounting, D है mounting by induction heating process.
तो यहाँ पे आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसका क्या करेक्ट और सही आंसर है आप कमेंट्स करके हमको बता सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं। अगला प्रश्न है कि कैलकुलेट द विड्थ ऑफ जो है आपका jib head key of four forty six diameter M M shaft. Formula आपका दिया हुआ है width equal to one by four into D plus two. जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें फार्मूला पे अगर हम इसको बैठाएंगे तो इसका करेक्ट और सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, आपका करेक्ट और सही आंसर होगा। डी हमारा करेक्ट और सही आंसर है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। What is the name of the belt, ये कौन सा बेल्ट है? Option number A V belt, उसके बाद बी है लिंक बेल्ट और सी है टाइमिंग बेल्ट और डी है रिब्ड बेल्ट। तो जैसा कि पिक्चर में दिखाई दे रहा है, देखिए गौर से, तो ये हमारा पिक्चर रिब्ड बेल्ट का है, इसलिए इसका करेक्ट और सही आंसर डी रिब्ड बेल्ट। अगला प्रश्न देखते हैं। What is the type of belt fastener, ये बेल्ट फास्टनर का पिक्चर दिया गया है, आप बता सकते हैं कि कौन सा फास्टनर है। ए वायर टाइप, बी है जैक्सन, सी है जो है लार्जले टाइप और डी है क्रिसेंट टाइप। तो इसका करेक्ट और सही आंसर है वायर टाइप, ये वायर टाइप फास्टनर है, तो ए हमारा करेक्ट और सही आंसर है। तो फ्रेंड्स आज मैंने आपको कुल 28 से लेकर 50 तक प्रश्न कराए। ये प्रश्न जो है प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए थे, वही प्रश्न थे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। देखने।